ओम नमः शिवाय। साथियों, आज अपनी तीर्थ यात्रा में दर्शन करते हैं भगवान शिव के मंदिर के तिरुचिरापल्ली में स्थित कावेरी नदी के साथ जम्बुकेश्वर मंदिर, जिसे तिरुवनैकवल भी कहा जाता है। Srirangam टापू में जो दो नदियों से बनता है, दो अति प्राचीन और भव्य प्रसिद्ध मंदिर हैं। एक श्री रंगनाथ स्वामी का, जिसकी Video मैंने कुछ दिनों पहले बनाई थी, और दूसरा भगवान शिव का जम्बुकेश्वर मंदिर। इस मंदिर में भगवान पांच महाभूतों में से जल तत्व का प्रतिनिधित्व करते हैं। जम्बुकेश्वर मंदिर 18 एकड़ जमीन में फैला है। Garbha griha के नीचे जलधारा चलती है और Garbha griha के ऊपर विमान है। यहाँ भगवान शिव Jambukeshwar और माँ पार्वती Akhilandeshwari अर्थात सारे जगत को अपने गर्भ में धारण करने वाली माँ कहलाती हैं। मंदिर दूसरी शताब्दी में एक चोल शासक जिनका नाम कोकेंगानन था, उन्होंने बनवाया और उनके बनाए ये सत्तर मंदिरों में से एक था। इसका वर्णन नलयीर दिव्य प्रबंधम में है। मंदिर द्रविड़ शैली में बना है। मंदिर में Rajgopuram सात तल का है। मंदिर के कुल सात गोपुरम हैं और पांच प्रकर हैं। मंदिर की दीवारें इतनी भव्य हैं कि ये स्वयं भगवान शिव द्वारा बनाई बताई जाती हैं। जम्बुकेश्वर मंदिर से जुड़ी कथा है कि यहाँ माँ पार्वती ने कावेरी के जल से शिवलिंग बनाकर tapasya की और यह जल से बना lingam Appu lingam के नाम से प्रसिद्ध है।
भगवान शिव ने माँ पार्वती की तपस्या से प्रसन्न होकर जम्बू वृक्ष के नीचे माँ को दर्शन दिए और Shiva Gyaan दिया। गर्भगृह का प्रवेश केवल चार फीट का और ऊँचा और ढाई फीट चौड़ा है। सामने कांसे के नंदी बैठे हैं। गर्भगृह में भगवान शिव, माँ पार्वती और गणेश जी स्थापित हैं। मंदिर में भगवान शिव की एक पाद त्रिमूर्ति भी है, जिसमें भगवान शिव के साथ ब्रह्मा जी और विष्णु जी दिखते हैं। मंदिर का पवित्र स्थल वृक्ष जम्बुक है। जम्बुकेश्वर मंदिर में चोल शासकों के अलावा होयसल, पांड्य, विजयनगर और मदुरई के नायकों ने समय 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 पर दान दिया, उसके अभिलेख मिलते हैं। मंदिर में नौ जलकुंड हैं। मंदिर में दिन की पूजा में भक्त खींचे चले आते हैं। यहाँ प्रतिदिन मुख्य पुजारी माँ पार्वती के रूप में स्त्री बनकर भगवान जम्बुकेश्वर की आराधना करते हैं और एक काली गाय जो कामधेनु का प्रतीक है, उसकी पूजा की जाती है। मंदिर में अनेक उत्सव वाहन और एक रथ है। मंदिर में दक्षिण भारत के मंदिरों की तरह एक हाथी भी है। यहाँ एक कथा प्रचलित है कि शिव के दो गणों ने यहाँ हाथी और मकड़ी का रूप धारण करके शिव आराधना की थी। जम्बुकेश्वर मंदिर में वार्षिक क्लासिकल इंडियन डांस फेस्टिवल आयोजित किया जाता है। मंदिर में नादस्वरम जो एक क्लासिकल पाइप इंस्ट्रूमेंट है, उसे भी सिखाया जाता है। मंदिर के मुख्य त्योहार हैं पंगुनी ब्रह्मोत्सव, थाईपूसम, आदिपूरम, नवरात्रि।
भगवान शिव और माँ पार्वती के अन्य दक्षिण भारतीय मंदिरों की तरह जम्बुकेश्वर मंदिर में वार्षिक विवाह उत्सव नहीं मनाया जाता, क्योंकि यहाँ भगवान शिव और माँ पार्वती का गुरु शिष्या का संबंध है। माँ यहाँ भक्तों को सद्बुद्धि और प्रखर बुद्धि का आशीर्वाद देती हैं। साथियों, भारत के दिव्य मंदिरों के दर्शन और दिव्य जानकारी पाने के लिए please like, share and subscribe this channel. जय माता दी।